Hello everyone, welcome to GS Tank. GS Tank में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां पे हम डिस्कस कर रहे हैं इंटायर Indian Polity, यानी संपूर्ण भारत के राज व्यवस्था पे। और कल हमने कंप्लीट किया था आर्टिकल 88 तक, ठीक है। कल हमारा क्लास हुआ था पार्लियामेंट्री फंक्शंस को लेके, क्या क्या फंक्शंस हैं, जिसमें आर्टिकल 82 से लेके 88 तक हमने देखा था और पढ़ा था। तो अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो आप जाकर प्लेलिस्ट में उसको देख सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे आर्टिकल 89 से, ठीक है, और आर्टिकल 89 से लेकर और 92 तक, ठीक है, ये कहता है Presiding Officers of rajyasabha. मतलब आज का जो ऑन अ होल जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा Presiding Officers of Parliament, यानी कि जो संसद के जो पीठासीन अधिकारी हैं उस पे आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, जिसमें लोकसभा पे भी देखेंगे और राज्यसभा पे भी देखेंगे, ठीक है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो हमारा हेडिंग है वो है Presiding Officers of Parliament. कहने का मतलब है संसद के पीठासीन अधिकारी। हिंदी क्लियर है इसका? अब इसमें आपको एक टर्म थोड़ा सा अजीब लगा होगा जिसमें मैंने यूज किया है पीठासीन, बाकी सब तो फैमिलियर ही है, संसद और अधिकारी मतलब ऑफिसर। अब समझिए पीठासीन क्या होता है। तो पीठासीन हम वैसे व्यक्ति को बोलते हैं, पीठासीन वह व्यक्ति होता है जिनका कहना सब माने, मतलब उनको कोई ना नहीं कहे, कोई भी चीज बोले तो उनको कोई मना ही ना करे, ठीक है। मतलब ऐसा वो पावर होल्ड करें कि वो ऐसा मतलब कहें कि कोई उनको बात को काटे नहीं, ठीक है। कुछ भी अगर ऑर्डर करते हैं, आदेश करते हैं तो कोई मना नहीं करे। तो ठीक उसी तरह जो संसद में जो राज्यसभा और लोकसभा के जो अधिकारी होते हैं उसमें पीठासीन अधिकारी होते हैं, मतलब अगर वो कुछ बोले तो लोग उनकी सुने, लोग मतलब क्या, उनके सदस्य सांसद वो सुने उनकी बातों को। ऐसा नहीं है कि वो बोल दिए उनका कुछ वैल्यू ही नहीं है, ऐसा नहीं होता है। जो पीठासीन होते हैं उनको सब सुनता है, उनका कहना सब मानता है, ठीक है, उनको कोई मना ही नहीं कर सकता है। तो वैसे को बोलते हैं पीठासीन। तो राज्यसभा के केस में जो पीठासीन होते हैं वो सभापति और उपसभापति होते हैं, ठीक है। जो पीठासीन होते हैं, जैसे संसद में दो हाउस हो गया, राज्यसभा और लोकसभा। तो जो राज्यसभा के ऑफिसर है उसमें क्या-क्या होता है, उसमें होते हैं सभापति और उपसभापति।
ये हो गया राज्यसभा के केस में। और लोकसभा के केस में क्या होता है, इसमें होता है अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। ये कंफ्यूज नहीं होना है, जो राज्यसभा में होते हैं वो सभापति और उपसभापति होते हैं, और लोकसभा में जो होते हैं वो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं। इसको इतना नोट कर लेना है, ठीक है, मतलब ध्यान में बैठा लेना है। तो जो मैंने यूज किया पीठासीन, तो ये जो सभापति उपसभापति है वो राज्यसभा में पीठासीन है, पीठासीन अधिकारी, और जो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष लोकसभा में पीठासीन अधिकारी हैं। इतना पॉइंट क्लियर है। बस आप ऐसे समझिए, और इजीली अगर आपको समझना है पीठासीन के बारे में, जैसे आपके घर में अगर पापा सबसे मतलब मुखिया है घर के, अगर दादाजी नहीं है तो पापा हैं, ठीक है, घर में अगर दादाजी नहीं अगर रहते हैं तो अगर आपके पापा हैं तो पापा अगर कोई ऑर्डर करते हैं, ठीक है, तो उनको आप मना नहीं कर सकते हैं, वो जो बोलेंगे उसको आपको फॉलो करना है, आपको मानना है ऑर्डर को। ठीक उसी तरह जो संसद में राज्यसभा के केस में सभापति उपसभापति और लोकसभा के केस में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। अब क्लियर है। तो जो इसका जो पहला आर्टिकल इससे रिलेट करता है वो है आर्टिकल 89, ठीक है। और आर्टिकल 89 क्या कहता है, वो कहता है कि राज्यसभा का एक में एक सभापति और एक उपसभापति होगा, ठीक है। जैसे इंडियन क्रिकेट टीम की बात करते हैं या फिर कोई क्रिकेट टीम की बात करते हैं तो उसमें कैप्टन और वाइस कैप्टन होता है ना, कप्तान और उप कप्तान। ठीक उसी तरह आर्टिकल 89 ये कहता है कि राज्यसभा में एक सभापति होंगे और एक उपसभापति होंगे। अब आपको पता है कि यह सभापति कौन होता है? जो सभापति होता है वो भारत का उपराष्ट्रपति होता है, ठीक है। और जो सभापति होता है वो संसद का सदस्य नहीं होता है, संसद का सदस्य नहीं होता है। लेकिन लेकिन जो उपसभापति होता है उसको संसद का सदस्य होना आवश्यक है। उपसभापति को संसद का सदस्य होना अनिवार्य है। क्लियर है ये पॉइंट? कहने का ये मतलब है कि जो सभापति है वो संसद का सदस्य नहीं होते हैं और जो उपसभापति होते हैं वो संसद के सदस्य होते हैं। तो यहाँ पे एक डिफरेंस हो गया। अब ये कहता है अगला पॉइंट कि सभापति के अनुपस्थिति में उनका कार्य उपसभापति संभालेंगे, लेकिन वह राष्ट्रपति का काम नहीं करेंगे। तो जाहिर सी बात है जो जो सबसे ऊपर का जो पोस्ट का लोग होते हैं, ठीक है, जो हायर पोस्ट के होते हैं, तो उनका पद कौन संभाल सकता है? उसके जस्ट लोअर वाले, है ना, ये तो नॉर्मल सी बात है। तो जो सभापति अगर अब्सेंट है, ठीक है, तो उनका कार्य कौन संभालेंगे? उपसभापति ही संभालेंगे। लेकिन ये उपसभापति हैं वो बस एज ए सभापति काम करेंगे, वो एज ए वाइस प्रेसिडेंट यानी कि उपराष्ट्रपति का काम वो नहीं करेंगे। क्लियर है? और ये जो बात है ना, ये बात ये कही गई है आर्टिकल 91 के तहत। अगर क्लियर तौर पे देखा जाए तो ये बात आर्टिकल 91 की है, ठीक है। तो ये तो 89 हो गया, 90 कवर करेंगे, उसके बाद फिर दोबारा 91 पे आएंगे। अभी तक आप ये जानिए कि ये जो है पार्ट, की अनुपस्थिति में जो उनका कार्य सभापति करेंगे, ये आर्टिकल 91 से रिलेट कर होता है और यही उसका पहला पॉइंट है। ये जो है ना वो पहला पॉइंट है, ठीक है। क्लियर है आर्टिकल 89। अब आते हैं आर्टिकल 90 पे। तो आर्टिकल 90 ये कहता है कि उपसभापति के पद की रिक्ति की जानकारी हमें मिलती है किससे? आर्टिकल 90 से। मतलब आर्टिकल 90 हमें बस ये बताता है कि उपसभापति का जो पोस्ट है वो खाली है, वैकेंट है। तो क्वेश्चन ये राइज हो सकता है कि किस किस कारण से वो सीट खाली हो सकता है। तो अगर बात करें कारण की, तो पहला कारण है त्याग पत्र। अगर उपसभापति रिजाइन कर देता है तो यह त्याग पत्र किसको देगा? यह त्याग पत्र देगा सभापति को। त्याग पत्र सभापति को देंगे, ठीक है। दूसरा है कि उनकी सदस्यता चली गई, ठीक है, यहां पर लिखते हैं कि सदस्यता चली गई, सदस्यता चली गई हो, चली गई हो। अब ये कहने का क्या मतलब है? अब ये कहने का ये मतलब है कि सदस्यता कब जा सकती है? सदस्यता तब जाएगी जब उनका टेन्योर कंप्लीट हो जाएगा, उनका कार्यकाल पूरा समाप्त हो जाएगा। तो चूंकि उपसभापति होते हैं वो संसद के सदस्य होते हैं, ठीक है, तो इनका कार्यकाल कितना हो सकता है? छह वर्ष का हो सकता है, तो राज्यसभा के मेंबर होते हैं, तो इनका कार्यकाल कितना हो सकता है? छह वर्ष का हो सकता है। तो इनका टेन्योर हो सकता है कंप्लीट हो गया हो, उन कारण से इनका पद जो है सो वैकेंट हो गया हो, ठीक है। तीसरा ये हम कह सकते हैं, इसमें यह कहा जा सकता है कि जो उपसभापति का जो पद है वो इस कारण से खाली हो सकता है कि राज्यसभा में साधारण बहुमत पारित हो जाए, ठीक है। अगर साधारण मेजोरिटी, सिंपल मेजोरिटी से अगर जो बोले प्रस्ताव है, ठीक है, जो प्रस्ताव है वो पारित हो जाए तो इनको हटाया जा सकता है इनके पद से, ठीक है। तो इनको बोल सकते हैं साधारण बहुमत से हटाया जा सकता है, सिंपल मेजोरिटी से, साधारण साधारण बहुमत से।
ठीक है, चौथा क्या हो सकता है? चौथा हो सकता है कि इनकी इन ऑफिस डेथ हो जाए, ठीक है, पद पे रहते हुए इनकी मृत्यु हो जाए, पद पे रहते हुए मृत्यु। तो इन अलग-अलग कारणों से जो उपसभापति का पद है वो खाली हो सकता है। ठीक है, तो ये बात हो गई किसकी, आर्टिकल 90 की। अब आते हैं अगला जो कि है आर्टिकल 91। तो 91 में जो पहला पॉइंट है वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अब इसके बारे में एक और पॉइंट और है, इसमें यह कहता है कि जब सभापति और उपसभापति दोनों अनुपस्थित हो तो राज्यसभा में से 5 वरिष्ठ सदस्यों में से किसी एक को अस्थायी सभापति बनाया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। अब ये कंडीशन तो जनरेट हो ही सकता है कि किसी ऐसा सिचुएशन, ऐसा इमरजेंसी आ जाए कि दोनों पद यानी कि सभापति और उपसभापति दोनों पद को खाली हो जाए, अनुपस्थित हो, तो उस केस में क्या होगा कि जो राष्ट्रपति होते हैं वो जो 245 सीट होता है उसमें से किसी 5 मेंबर को, वो भी कैसे, 5 सीनियर मेंबर को सिलेक्ट करेंगे और उस पांचों में से किसी एक को अस्थायी सभापति वो बना देंगे। ठीक है, अस्थायी सभापति मतलब टेम्पोररी, टेम्पोररी चेयरमैन। ठीक है, तो ये कौन सा कहता है आर्टिकल, ये कहता है आर्टिकल 91। तो इतना को नोट डाउन या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इसके आगे आते हैं। अगला बात करते हैं 91 के बाद 92 यानी कि आर्टिकल 92 पे। तो ये क्या कहता है कि अगर सभापति या उपसभापति को पद से हटाने का संकल्प पर विचार हो रहा हो तो वे पीठासीन पदाधिकारी के तौर पर काम नहीं कर सकेंगे। अब सिंपल सी बात है कि जिस व्यक्ति को उसके पोस्ट से हटाया जा रहा है, हटाने की बात चल रहा है, तो वो उस पोस्ट को तो सर्व नहीं करेगा, सिंपल सी बात है। तो वही कहा गया है कि अगर सभापति या उपसभापति को उनके पोस्ट से हटाने का संकल्प अगर विचार हो रहा होगा, संकल्प या फिर विचाराधीन इसको बोलते हैं, तो उस केस में जो सभापति और उपसभापति जो हैं वो उस के पोस्ट के तौर पे, उस पद पे काम नहीं करेंगे, यही इसमें कहा गया है। जैसे मान लीजिए कि अभी जो सभापति हैं जगदीप धनखड़, उनको उनके पोस्ट से हटाना है, उनके पोस्ट हटाने का मतलब कि एज ए सभापति उनको रिमूव करना है, हटाना है, और संकल्प पारित पे विचार हो रहा है, ठीक है, तो वो जो है सो एज ए सभापति सर्व नहीं करेंगे। ठीक है, ये कहाँ कहा गया है? ये कहा गया है आर्टिकल 92 में। क्लियर है पॉइंट? अब तो यहां तक हो गया 92 तक, कहां किसका, राज्यसभा के पीठासीन के बारे में, पीठासीन पदाधिकारी के बारे में, जो कि है आर्टिकल 92 तक है। अब जो 93 से जो स्टार्ट होगा वो लोकसभा के बारे में स्टार्ट होगा, है सेम, मतलब सेम पीठासीन पदाधिकारी के बारे में ही है, लेकिन ये लोकसभा से रिलेटेड है। उसके पहले, उसके पहले आप जानिए प्रोटेम स्पीकर के बारे में। अब प्रोटेम स्पीकर क्या होता है ये आप सुने होंगे। प्रोटेम स्पीकर के बारे में जो होते हैं वरिष्ठ सदस्य होते हैं लोकसभा के, ठीक है, आप इसको बोल सकते हैं वरिष्ठ सदस्य, ठीक है। अब ये क्या होते हैं, तो ये जो होते हैं वो होते हैं अस्थायी अध्यक्ष होते हैं। जो प्रोटेम स्पीकर होते हैं वो टेम्पररी चेयरमैन होते हैं, अस्थायी अध्यक्ष होते हैं। और इनकी नियुक्ति और शपथ, जो इनकी नियुक्ति और शपथ कौन दिलाता है इनको? राष्ट्रपति दिलाते हैं, ठीक है। अब आप एक सिंपल सी बात समझिए, लोकसभा में कितने हैं? 543 सीट है, ठीक है। अब राष्ट्रपति तो उनके पास इतना टाइम तो नहीं है कि वो सारे मेंबर्स को शपथ दिलाते रहे, सारे मेंबर्स की नियुक्ति करते रहे, तो उनके पास तो इतना टाइम नहीं होता है। तो वो क्या करते हैं, जो सदन में बैठे हुए जो मेंबर्स हैं 543, उसमें से सबसे सीनियर को, वरिष्ठ को चुनते हैं और उनको शपथ दिला देते हैं, नियुक्ति करते हैं और शपथ दिला देते हैं उनको, ठीक है। तो वो बन जाते हैं प्रोटेम स्पीकर। अब, अब क्या होता है, जो प्रोटेम स्पीकर होते हैं वो बाकी लोगों को शपथ दिलाने का काम करते हैं। जो बाकी सदस्य होते हैं लोकसभा के उनको वो शपथ दिलाते हैं, जिसमें एक स्पीकर भी बैठा हुआ होता है। स्पीकर क्या होता है, वो भी तो लोकसभा का सदस्य ही होता है। तो स्पीकर जो शपथ लेता है वो as a member of Lok Sabha शपथ लेता है, वो as a speaker of Lok Sabha शपथ नहीं लेता है। मैंने शेड्यूल 3 में आपको बताया भी था, जो स्पीकर ऑफ लोकसभा होता है वो शपथ नहीं लेता है, वो पहले ही शपथ ले चुका होता है लोकसभा मेंबर का, ठीक है। ये पॉइंट आप याद रखिएगा। तो ये यही कहता है कि ये नए सदस्यों को शपथ दिलाते हैं। तो राष्ट्रपति तो इनकी नियुक्ति कर दिए, अब इनका काम है कि वो बाकी लोगों को शपथ दिलाएं, ठीक है। प्रोटेम स्पीकर क्लियर है। अब इससे रिलेटेड जो पहला आर्टिकल है आर्टिकल 93, वो देखते हैं क्या कहता है। तो ये ये कहता है कि लोकसभा का एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष होगा। ठीक ठीक आर्टिकल 89 के तहत क्या था कि राज्यसभा में एक सभापति और एक उपसभापति होगा। आर्टिकल 93 क्या कहता है कि लोकसभा में एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष होगा, बस यही कहता है, जिसमें जो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होंगे वो लोकसभा के सदस्य होंगे। ये कंपलसरी है कि जो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होंगे वो बिल्कुल लोकसभा के सदस्य होंगे। ऐसा नहीं हो सकता है कि अध्यक्ष जो है वो लोकसभा के सदस्य ना हो सभापति की तरह। इस केस में क्या है कि जो लोकसभा के अध्यक्ष होंगे यानी स्पीकर होंगे वो लोकसभा के मेंबर होंगे, ठीक है।
अगला पॉइंट कहता है कि लोकसभा के सदस्य को अपने ही सदस्यों में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष चुनना है। मतलब जो उपाध्यक्ष और अध्यक्ष जो चुने जाते हैं वो वही, मतलब जो सदन में जो मेंबर होते हैं उसी में से किसी एक को अध्यक्ष और किसी एक को उपाध्यक्ष बनाना, बनाया जाता है, चुना जाता है। किसके तहत? सिंपल मेजोरिटी के तहत। सिंपल मेजोरिटी बोले या फिर साधारण बहुमत के तहत। साधारण बहुमत, साधारण बहुमत से अगर संकल्प पारित हो गया तो वो सिलेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो ये हो गया आर्टिकल 93। अब आते हैं अगला 94 पे। ये क्या कहता है कि यह अनुच्छेद लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के पद की रिक्ति की जानकारी देता है। तो जो आर्टिकल 94 है बस वो रिलेट करता है किससे? अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के पोस्ट के वैकेंट से रिलेट करता है। ठीक है, मतलब पद की रिक्ति की जानकारी देता है। और ये पद रिक्ति किस किस केस में हो सकता है? पहला तो ये है कि ये रिजाइन कर दें, त्याग पत्र। और त्याग पत्र कौन किसको देगा? त्याग पत्र जो है सो अध्यक्ष देंगे उपाध्यक्ष को। अध्यक्ष किसको देंगे? उपाध्यक्ष को देंगे। और उपाध्यक्ष किसको देंगे? वो देंगे अध्यक्ष को। ये आपस में एक दूसरे को त्याग पत्र देते हैं। तो त्याग पत्र अगर दे देंगे तो सीट खाली हो जाएगा। दूसरा केस क्या है कि इन ऑफिस डेथ, पोस्ट पे रहते हुए इनकी मृत्यु हो जाए, इन ऑफिस डेथ। और तीसरा है कि इनको हटा दिया जाए। तो इनको हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा? इनको हटाने के लिए बस सिंपल मेजोरिटी, साधारण बहुमत से संकल्प पारित करना होगा। जिस तरीके से ये आते हैं, चुने जाते हैं, ठीक उसी तरह से ये हटाए भी जाते हैं साधारण बहुमत से। साधारण बहुमत से दोनों हटाए जा सकते हैं, दोनों हटाए जा सकते हैं। और दोनों मतलब अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। क्लियर पॉइंट? तो इतना इसको नोट डाउन, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर बाकी आर्टिकल को देखते हैं। इसके अगला है आर्टिकल 95 यानी कि अनुच्छेद पंचानवे। तो ये क्या कहता है? ये ये कहता है कि जब अध्यक्ष का पद रिक्त है तो उपाध्यक्ष उस पद को संभालेंगे, और यदि उपाध्यक्ष का पद खाली है तो लोकसभा के कोई एक सदस्य उसको संभालेंगे जिसका नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे। कहने का यह मतलब है कि अगर अध्यक्ष का पोस्ट वैकेंट है, मतलब स्पीकर का पोस्ट खाली है, तो उस पोस्ट को कौन संभालेंगे? उपाध्यक्ष संभालेंगे। लेकिन अगर उपाध्यक्ष का भी पोस्ट खाली है तो उस केस में क्या होगा कि राष्ट्रपति एक ऐसे लोकसभा मेंबर को चुनेंगे जो उस पोस्ट को सर्व कर सके।
ठीक है, मतलब राष्ट्रपति जो है सो एक ऐसे लोकसभा के सदस्य को चुनेंगे जो उस पोस्ट पे सर्व करेंगे, ठीक है, जो कि अस्थायी होंगे, ठीक है, परमानेंट नहीं, ये टेम्पररी होंगे। क्लियर है पॉइंट आर्टिकल 95। अगला है आर्टिकल 96। ये क्या कहता है कि यदि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों को पद से हटाने का संकल्प पे विचार हो रहा हो तो वे पीठासीन अधिकारी के तौर पर काम नहीं करेंगे। अब थोड़ी देर पहले मैंने चर्चा किया था राज्यसभा से रिलेटेड, उस केस में क्या था कि मैंने ये बताया था कि जो व्यक्ति को उस पोस्ट से हटाया जा रहा है तो वो व्यक्ति उस पोस्ट को सर्व नहीं करेगा, ऑब्वियस सी बात है। तो आर्टिकल 96 के केस में क्या है, तो ये लोकसभा से रिलेटेड है कि अगर उसके अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को उसके पद से हटाने की बात चल रही है, उस पर विचार चल रहा हो उसके संकल्प पे, तो उस केस में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष जो हैं वो एज अ पीठासीन अधिकारी काम नहीं करेंगे। पीठासीन मतलब तो मैंने बता ही दिया है, तो वो उस पोस्ट पे काम नहीं करेंगे। जैसे अभी जो है सो ओम बिरला पे, लोकसभा के जो सत्रहवें स्पीकर हैं ओम बिरला, सत्रहवें स्पीकर, उनको उनके पोस्ट से हटाने की बात चल रही है, लेकिन 96 तो ये कहता है कि वो उस पोस्ट पे काम नहीं करेंगे अगर उन पे हटाने का विचार चल रहा हो। ठीक है, तो यहां तक हो गया 96 जो कि लोकसभा के पीठासीन अधिकारी से रिलेट करता है। तो आज हमने बात किया आर्टिकल 89 टू 92 और 93 टू 96, जो ये राज्यसभा के पीठासीन से था और ये लोकसभा के पीठासीन से था। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि ये आपको पूरा समझ में आ गया होगा। हम ट्राई किए हैं कि एकदम आसान भाषा में पूरे आर्टिकल्स जो भी इससे रिलेट करते हैं उसको कवर करने का। ठीक है, तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइए, और यदि आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि ये वीडियो कैसा लगा है। फिर मिलते हैं कल, और कल हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा पावर्स ऑफ लोकसभा स्पीकर, उनके क्या कार्य हैं, उनके क्या पावर्स, क्या शक्तियां हैं, उस पर रिलेट करेगा कल का वीडियो। ठीक है, तो तब तक के लिए bye bye, good bye, take care.